कि नमस्ते मेरा नाम आशिश दिश्चित है और आप इस वक्त इंडिया नियूस का डिजिटल प्रेटफॉर्म देख रहे हैं सीमा हैदर के फैंस कहें या समर्थक कहें उनके लिए बहुत ही अच्छी खबर लेकर आया हूं सीमा हैदर रौ एजेंट की जो किरदार में आपको कुछ दिनों में नदर आएंगी सीमा हैदर को एक फिल्म जो है मिली है अमिज जानी फिल्म प्रोडूसर है उन्होंने फिल्म उनको ओफर की है आज वो उनके घर पहुचे थे सीमा हैदर की आर्थिक तंगी को देखते हुए पिछली दिनों हमने यह मुद्द उठाया था उसका असर यह हुआ कि आमिज जानी ने इंडिया निउस पर कहा था कि सीमा हैदर को मैं अपनी फिल्म में लूँगा कनहिया लाल मडर केस आपको याद होगा जो उदैपूर में हुआ था उस पर एक फिल्म वो बना रहे हैं जो नवंबर में रिलीज होगी उसको लेकर वो उन्होंने किया था कि सीमा हैदर में जो एक्टिंग टैलेंट उनको दिखता है उसके को देखते हुए वो उनको आपनी फिल्म में लेंगे और मैं यह वीplatz है घर पहुंचे और सीमा हैदर ने उनके पैर चुए आशीरवाद लिया और यह कहा कि मैं फिल्म में करूंगी यह आपका यह जो फिल्म जो है वीडियो बंद हो गया मैं आपको फिर से दिखाता हूं उन्होंने का कि मैं यह फिल्म करूंगी और करने के साथ उन्होंने रोल जो उनको बताया गया उन्होंने वहां पर ऑडिशन भी उनका लिया गया जिसमें वह पास हो गई है और फिल्म करें हैं कि ATS और सुदरक्षा एजेंसियां तमाम उनकी जाज कर रही है जासोसी एंगल को ले करके उन्होंने का अगर क्लींचिट मुझे मिल जाती है जैसे ही क्लींचिट मिल जाती है मुझे उसके बाद फिर मैं ये काम करूंगे जाने जीशनों ऑफर दी है मुझे तो मैं करूं हलाकि लगबग कहा जा रहा है सूत्रों का हवाले से खबर है कि जात में कुछ भी नहीं पाया गया और क्लींचिट मिलनी तय है इसका मतलब सीमा हैदर का हेरोइन बनना भी तय है और जल्द ही आप उनको परदे पे देखेंगे ये वीडियो मैंने आपको दिखाया कि किस त ठीस दिखाई दी और थोड़ा सा अपने आपको इसन थक्ण था फोड़ा सा उनको लगा कि थोड़ा सा टीच अप मेंकप भी ले लूँ तो टॉट आप मेकप के साथ दिखाई दी और ओड़ी शन दिया और फिल्म उनको मिल चुकी है और कहा यह जा है कि सीमा हैदर ये लोग कह रहे थे कि सीमा हैदर की वज़े से सचिन का परिवार पुरा मुसीबत में पढ़ गया पुलिस कोट कचेहरी के चक्कर लग गए वह पाकिस्तान से क्या आई सचिन के परिवार पर मुसीबतों को पहाड लेकर आई है चार बच्चे तो उनके हैं ही लेकिन अब वही सीमा हैदर तारन हार साबित हो रही है सचिन के परिवार के लिए जिस तरीके से उन पर काफी करज था, कहा जा रहा था कि सीमा ने करज उतारा है, लेकिन सीमा से मैंने डारेक्ट जब पूछा था, कि सीमा क्या आपने पैसे देखकर सचिन के परिवार की मदद किये, तो उन्होंने साफ इंकार किया था, अब सीमा को ये फिल्म आफर हुई है और इस फिल्म के जरिये वो बॉलीवुड बड़े परदे पर आएंगी, कहा जा रहा है कि आने वाले समय में जिस तरीके से उनका फेम है, जिस तरीके से पसंद कर रहे हैं लोग उनका शोशल मीडिया पर और घर-घर उनकी पहुँच हो चुकी है, कहा जा रहा है कि बिग मैं कमेंट कर सकते हैं, नमस्ते